hello dosto, कैसे हो आप सब। आज मैं बात करने वाला हूँ Intraday trading में किस share के लिए कितना margin मिलता है, ये कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एसबीआई में Intraday ट्रेड लेने पर कितना margin मिलता है। एसबीआई के share पर क्लिक कीजिए, बाई के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, अब ओके कीजिए। अब यहाँ आपको अवेलेबल margin का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसको रिफ़्रेश कीजिए। रिफ़्रेश करने के बाद आपको angel broking अकाउंट का बैलेंस हो जाएगा। यह आपका एक्चुअल अमाउंट है। अब आप यहाँ पे क्वांटिटी डालिए जितने share आप ख़रीदना चाहते हैं। मैं यहाँ हंड्रेड क्वांटिटी डालता हूँ। अब यहाँ देखिए, अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin में सौ क्वांटिटी डालने पर यहाँ पच्चीस सौ तिरपन रुपये margin दिखा रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर आप एसबीआई के सौ share Intraday में ख़रीदना चाहते हो तो आपके पास अवेलेबल margin पच्चीस सौ तिरपन रुपये होने चाहिए। हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा, अवेलेबल margin हमेशा ज़्यादा होना चाहिए अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin का। अब मैं यहाँ क्वांटिटी चेंज करके पचास क्वांटिटी रखता हूँ, लेकिन अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin अभी भी ज़्यादा है। अवेलेबल margin रेड नहीं दिखना चाहिए, इसलिए शेयर्स की क्वांटिटी और कम करनी पड़ेगी। मैं यहाँ चालीस क्वांटिटी रखता हूँ। अब अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin को चेक कीजिए, एक हज़ार इक्कीस रुपये हैं, जो कि अवेलेबल margin से कम है। इसका मतलब है हम एक हज़ार अट्ठावन में एसबीआई के चालीस share Intraday में ख़रीद सकते हैं। अब आप एक share की प्राइस को उसकी क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कीजिए, ग्यारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस। अब ग्यारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस में अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin का डिवाइड कीजिए। यहाँ अप्रोक्स रिक्वायर्ड margin एक हज़ार इक्कीस है। डिवाइड करने पर ग्यारह पॉइंट ग्यारह गुना आ रहा है। कहने का मतलब है हमें एसबीआई में ग्यारह गुना margin मिल रहा है। ये जो margin है वो सभी कंपनीज़ के शेयर्स के लिए अलग-अलग होता है। तो चलिए अब हम आईटीसी के लिए margin calculate करते हैं। पूरा प्रोसीजर वही है, यहाँ क्वांटिटी डालकर चेक कर लीजिए, या हंड्रेड क्वांटिटी में ख़रीद सकते हैं। अब दस पॉइंट छः पाँच को हंड्रेड क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कीजिए, ये आ रहा है इक्कीस हज़ार पैंसठ रुपये। अब इक्कीस हज़ार पैंसठ को डिवाइड कर दो एक हज़ार तिरपन से, तो ये आ रहा है ट्वेंटी। इसका मतलब है आईटीसी के शेयर्स में ट्वेंटी टाइम्स margin मिल रहा है। ऐसे ही आप किसी भी शेयर्स के लिए कैलकुलेट कर सकते हो। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका प्यार और सपोर्ट हमारे ऊपर रहा तो हम आपके लिए ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहेंगे। Wealth pool फैमिली का पार्ट बनने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।